Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए और जिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग जाके चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह की नई नई वीडियो आप सबको इस चैनल पर मिलती रहे। तो चलिए फिर ज़्यादा देरी नहीं करते हैं और मौसम बहुत ख़राब हो रखा है, लगता है कि बारिश अभी ज़ोरों से होने वाली है और होगी भी, बहुत तेज़ जो है आ रही है। तो मैंने जो है फटाफट से बना लिया है, नहीं तो फिर क्या होता है ना कि बारिश का कोई आता पता नहीं, वो रुके ना रुके, फिर शाम हो जाती है और लाइट तो हमारे यहाँ है ही नहीं। तो जो भी है भगवान की मेहरबानी है और इसी लाइट से सब करते हैं, तो इसीलिए फटाफट से हमने बना लिया और कोशिश करते हैं आज ही पहुंचाने की, देखते हैं पहुंचता है कि नहीं। तो चलिए फिर बहुत बातें हो गई, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए अभी जो है बारिश हो रही है, बारिश स्टार्ट हो चुका है और हम अभी यहाँ पर हैं। तो चलिए चलते हैं घर पे। बहुत जो है बारिश स्टार्ट हो चुकी है, बहुत बड़ी बड़ी साइज की बारिश हो रही है। तो मैं अभी जा रही हूँ घर पे और देखिए मौसम देखिए। तो नारियल का रोल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक नारियल लिया है, ये देखिए। अभी हम इसको फोड़ करके इस तरीके से इसका जो भी ऊपर का हिस्सा होता है वो सब फेंक दिए हैं और इसको मैं अभी कद्दूकस कर लेती हूँ। और इसका काला वाला पार्ट भी हम नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा जा रहा है लेकिन कोशिश करेंगे कि निकाल के फेंक देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसको कद्दूकस कर लेते हैं। और सच में ये नाश्ता ना इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि शर्त लगा लीजिए। मुझे तो लगता है कि आप लोग मतलब पहली बार खाओगे, लेकिन हो सकता है कि कोई कोई खा चुके होंगे, क्योंकि मैं ना ये नाश्ता पहली बार खाई और मुझे इतना ज़्यादा पसंद आया, इतना ज़्यादा पसंद आया। नारियल का ये रोल ना बहुत ही टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे मैंने सारे नारियल को कद्दूकस कर लिए हैं और इस पे मैंने तीन चम्मच चीनी डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद उसको साइड में रख देती हूँ। इधर मैंने प्लेट पर मैदा ले लेती हूँ।
मैदा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं, जितना आपको बनाना हो उस तरह का। तो मैं यहाँ पे ज़्यादा नहीं बनाऊँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम मैदा लिया है और इस पर मैंने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और इस पर रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ और हाथों से इसे मैश कर रही हूँ। और ना हम धीरे धीरे करके डालते जाएंगे जितना कि इसमें लगेगा, उससे ना बहुत ही ज़्यादा खास्ता होता है। तो ये देखिए ये बंधने लगा है, मतलब कि ये रेडी हो चुका है। अब इसमें ऑयल की ज़रूरत नहीं है। तभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक डो तैयार कर लेते हैं। और पानी मैंने एकदम गुनगुना पानी लिया है, नॉर्मल पानी नहीं लेना है। और ये देखिए अभी हम इसको धीरे धीरे हाथों से इसका एक डो तैयार करेंगे। तो ये डो बनके रेडी हो चुका है। तो इसको हम थोड़ा सा रेस्ट के लिए छोड़े थे। उसके बाद अभी हम इसको, इसकी जो है लोइयाँ तोड़ लेते हैं। और ये देखिए रोटी के जितने बड़ी हम लोइयाँ लेते हैं ना, उतनी बड़ी बड़ी ही चाहिए। तभी सारे लोइयाँ तोड़ लिए हैं। इसको हाथों से थोड़ा सा अच्छे से गोल गोल करके घुमा लेते हैं। और पहले भी ना मैंने ये नाश्ता देखा था बट खाया नहीं था और बन, खुद से नहीं बनाया था, लेकिन मैंने खुद से बनाया, इसीलिए मैंने थोड़ा सा कम बनाया था। और ये इतने ज़्यादा टेस्टी बने थे कि मैं क्या बताऊँ, मुझे लगा कि मैं दोबारा से अभी थोड़ी मतलब बना लूँ, क्योंकि मतलब तुरंत ही सब ख़त्म हो गया। तो यहाँ पे मैंने चकले पर भी ऑयल लगा लिया है, बेलन पर भी लगा लिया है और इसे बेल लेती हूँ। और इसको रोटी के जैसे ही बेलना है, बस थोड़ा सा जो है मैं इसे लंबा कर रही हूँ ताकि रोल अच्छे से बने इसलिए। और बहुत ज़्यादा बड़ा करने की ज़रूरत नहीं है, जिस साइज़ का आपको पसंद हो या फिर जितना बड़ा साइज़ का आप रोल बनाना चाहते हो उस तरह का आपको रोटी बेलना होगा। तो यहाँ पे मैं जो स्टफिंग मैंने पहले से रेडी रखा है उसको मैं यहाँ पे डाल देती हूँ। और ये नारी नारियल तो वैसे ही सबको पसंद होता है और ये हेल्दी भी होता है, मतलब सेहत के लिए भी अच्छा है। तब हम इसको इस तरीके से दोनों साइड से फोल्ड कर देते हैं और इस तरीके से घुमाते हुए साइड में हम थोड़ा सा पानी लगा देंगे ताकि ये खुले नहीं ऑयल में जाकर। जब इसे हम फ्राई करेंगे ना उस टाइम बहुत सारे ऐसे होते हैं कि खुल जाते हैं, तो इसको अच्छे से पानी लगा के चिपका देते हैं ना तो ये खुलता नहीं है। तो ये देखिए एकदम अच्छे से बन के रेडी हो गया है। तो इसी तरीके से हम दूसरा भी बना लेंगे।
ये ना गेहूं के आटे से भी बनता है, लेकिन मतलब वो थोड़ा सा दिखने में सिर्फ अंतर होता है, दिखने में वो थोड़ा सा लाल दिखता है और ये थोड़ा सा इसका कलर थोड़ा सा फ्रेश आता है और वो थोड़ा सा लाल लाल टाइप का दिखता है, बस यही अंतर है। और खाने में दोनों का टेस्ट लगभग एक जैसा ही होता है। तो इसी तरीके से मैंने सारे रोल को बना लिए हैं और देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। जब मैं बना रही थी ना तभी मेरे बच्चे बोल रहे थे कि मम्मी क्या बना रही हो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने कहा कि अभी मत कहो बाबू, क्योंकि जब बनेगा, जब खाओगे तभी तारीफ़ किया जाता है। तो फिर खाने के बाद भी ना सबको बहुत पसंद आया था। तो अभी हम आ चुके हैं चूल्हे पर। तो चूल्हे पर यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और ये कढ़ाई ना लोहे की है। और हमारे यहाँ ना जब भी कुछ हम लोग फ्राई करते हैं ना तो लोहे की कढ़ाई से ही करते हैं। तो ये देखिए मैं धीरे धीरे करके इस सबको डाल देती हूँ और एक बार में मैं दो ही डाल रही हूँ क्योंकि मैंने ऑयल कम डाला है, बाद में फिर ये ऑयल बच जाता है ना तो काम नहीं आता है इसलिए। तो इसको एकदम हल्की आंच पे हमें फ्राई करना है। पहले तो तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है, उसके बाद हमें गैस का मीडियम आंच मतलब एकदम मीडियम पे कर देना है। मीडियम से भी थोड़ा सा कम कर देना है ताकि ये अंदर से एकदम क्रिस्पी होके पके। और देखिए इसका कलर बहुत ही अच्छा आ रहा है। और वो जो थोड़ा सा चिपचिपा जैसा दिख रहा है ना, वो सब जो चीनी हमने नारियल में डाला था ना, वो चीनी है जो कि वहाँ ऑयल में जा कर के पिघल रहा है, इसलिए वो उस तरह का दिख रहा है। और ये बाहर से ना इतना ज़्यादा क्रिस्पी था और अंदर से एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट जैसा कि नारियल लगता है उस टाइप का था। और बा मतलब कि मैंने सच में, मैं बाहर जब इस तरह का चीज़ मैंने ख़रीद के खाया है, आता है ना नारियल का, ओ क्या कहते हैं वो सब लिट्टी जैसा आता है, उसमें भरा हुआ रहता है नारियल का, तो बिल्कुल उस तरह का टेस्ट था इसमें। और इसमें जैसा भी स्टफिंग आप भरना चाहो, बस कुछ और भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ और नहीं डाला था, ऐसे ही बनाए थे। तो ये वैसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। तो अभी मैं सारे रोल को इसी तरीके से फ्राई कर लेती हूँ। और इन सबको मैं एकदम धीमी आंच में ही पकाई थी।
तो ये देखिए सारे रोल मेरे फ्राई हो चुके हैं। अभी बस एक ही बचा है, तो इसे भी मैं फ्राई कर लेती हूँ। तो आज का नाश्ता सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। तो कैसा लगा आज का नाश्ता मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि इसी तरह की वीडियो आप सबको मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।